देखिए, ये सवाल जो है कल Telegram Channel पर आपसे पूछा गया था, जिसमें केवल 31% स्टूडेंट्स ने इसे सही बताया। मुझे बड़ा दुख हुआ क्योंकि ये आसान सवाल है, बेसिक सा सवाल है। इससे पता चलता है कि कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के बेसिक में थोड़ी सी कमी है। अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया, कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उस पर आपको वीडियोस के अपडेट और इस तरह के सवाल मिल जाएंगे, या फिर आप सीधे टेलीग्राम पे जाके Dixit Sir सर्च कर सकते हैं, आपको Telegram Channel मिल जाएगा। अगर आपने ये सवाल ट्राई नहीं किया था तो एक बार वीडियो को पॉज करिए, अपना आंसर निकालिए और फिर अभी हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, बिल्कुल बेसिक सा सवाल है और आपने अगर रेशियो एंड प्रोपोर्शन की जो मैंने पूरी डिटेल्ड वीडियो अपलोड करी थी, अगर आपने वो चैप्टर पूरा पढ़ लिया होगा तो ये सवाल आपका सही हुआ होगा। देखिए, इस टाइप का जो सवाल है ये ट्रिग्नोमेट्री में भी एसएससी पूछती रहती है, जैसे टेन थीटा बराबर इतना, फिर वो साइन और कॉस के फॉर्म में सवाल पूछते हैं और हम साइन और कॉस की वैल्यू ले लेते हैं। वहां पर भी इस तरह की गलती करवाई जा सकती है। एक बार इस सवाल को आराम से समझते हैं। अभी हम इस पार्ट को नहीं देखेंगे, ठीक है, बिल्कुल बेसिक से मैं बातचीत करूंगा। आपका जो भी आंसर आया आपने देख लिया होगा, गलत हुआ था तो वो भी आप देख चुके हो। अभी एक बार बेसिक देख लेते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि यार ए बी सी का जो रेशियो है वो 2 5 3 है, इसका मतलब ए की वैल्यू आप 2 मान सकते हो, बी की वैल्यू 5, सी की वैल्यू 3, बिल्कुल सही बात है। यानी अगर मान लो आपसे पूछा जाता A plus B divided by C की वैल्यू बताओ कितनी हो जाएगी, तो आप लिख देते हो ना 2 प्लस 5 डिवाइडेड बाई 3। लेकिन अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात भी सुनते जाइए, क्या कि ए की वैल्यू 2, बी की वैल्यू 5, सी की वैल्यू 3 नहीं है। भाई ऐसा हो सकता है ना, देखो इनका रेशियो 2 5 3 है, अगर ये 2 होगा तो ये 5 होगा, ये 3 होगा। इसका मतलब ये है कि लेट अस सपोज ए 4 हो गया तो मैंने 2 को कितने टाइम्स कर दिया 2, तो बी जो है वो 5 2 या 10 और सी जो है 3 2 या 6 हो जाएगा। इस बात से सभी एग्री करते हैं, जो पीछे बैठे हैं उनको भी ये बात समझ में आ रही है, है ना। तो बात यह है कि हम ये कह सकते हैं कि यार ए जो है अगर 2x है तो बी जो है वो 5x होगा और जो सी है वो 3x होगा। यहां तक सभी को बात क्लियर है। अब होता क्या है, जब यहां पर जैसे 2 लिखा है तो ये 2x हो गया, ये 5x हो गया, 3x हो गया, तो ऊपर से आप x को कॉमन ले लोगे तो ये x x कट जाता है। This is the reason why कि जब आप ए बी सी की वैल्यू 2 5 3 भी ले जाते हो तो कोई गलती नहीं होती है। लेकिन अब हम बढ़ते हैं इस टाइप के सवाल पर। इस टाइप के सवाल में क्या हुआ कि जब ए बी सी की वैल्यू आप 2 5 3 ले गए तो 2 का स्क्वायर हो गया 4, 5 का स्क्वायर हो गया 25 और सी है नीचे 3, 3 दूनी 6, आपका आंसर आता है 29/6। आप इसे ऑप्शन में देखते हो, ऑप्शन नंबर ए दे देना चाहिए था 29/6, ठीक है, तो और जल्दी हम टिक कर देते हैं। दूसरा एक 6/29 है, एक 29/6 है, तो हमें और लगेगा कि हाँ यार इन दोनों में से ही कोई सही आंसर होगा। ऐसा भी एसएससी बहुत सवालों में कर रही है, क्योंकि कंटेंट तो अब क्या नया ले आए, कंसेप्ट तो सारे पूछ चुके हैं, तो वो सवालों की लैंग्वेज और जो ऑप्शन है उसके साथ जो है खेल रही है, ठीक है। तो वहाँ पर ध्यान देना है, तो हम इसको टिक कर जाएँगे। लेकिन यहाँ पर गलती है, क्या गलती है उसको समझिए। देखो यहाँ पर ए के साथ स्क्वायर है, बी के साथ स्क्वायर है, लेकिन क्या सी के साथ स्क्वायर है? नहीं है। तो उससे क्या होगा, यहाँ पर जो है एक्स स्क्वायर बन जाएगा, बी के साथ एक्स स्क्वायर बन जाएगा, लेकिन सी के साथ सिर्फ एक्स रह जाएगा। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा आंसर होगा वो x की फॉर्म में आ रहा होगा, यानी x की वैल्यू क्या होगी उस पर डिपेंड करेगा। यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नन ऑफ दिस, या आपको दिया जा सकता है कांट बी डिटरमाइंड, दोनों में से कुछ भी दे सकता है, कांट बी डिटरमाइंड या फिर नन ऑफ दिस। अब मेरा आपसे एक और प्रश्न बनता है, यार कल को अगर एसएससी ने या किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करो, मैं एसएससी बोल रहा हूँ यानी कोई भी एग्जाम, सिलेबस सभी एग्जाम्स का आज की डेट में बिल्कुल एग्जैक्टली सेम हो चुका है, ठीक है। तो अब जरा अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाइए और मुझे बताइए, अगर आपसे इसकी वैल्यू पूछी जाए, लेट अस सपोज आपको चार ऑप्शंस दिए जाए, तीन ऑप्शंस का कुछ कुछ वैल्यू होगा और एक ऑप्शन दिया जाता है नन ऑफ दीज, तो आप किसको टिक करने वाले हैं? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका आंसर जो है वो सही था या नहीं था। तो भाई इसकी आप वैल्यू निकाल सकते हैं नहीं निकाल सकते? द आंसर इज हाँ, हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। रीजन क्या है भाई, यहाँ पर एक्स स्क्वायर आएगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर आएगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ये एक्स की फॉर्म में होगा और ये भी एक्स की फॉर्म में, तो एक्स स्क्वायर कट जाएगा। यानी एग्जाम में आपको क्या करना है, आपको देखना है इन सब की जो डिग्री है वो सेम होनी चाहिए। यहाँ पे टू, यहाँ पे टू, यहाँ पर वन वन, तो वन इंटू वन या वन प्लस वन टू हो जाएगा, वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। क्लियर है?